हेलो फ्रेंज वेल्कम बैक टू माल चानल आज हम देखने वाले हैं दिवाली स्पेशल रस्मलाई रेसिपी जो बहुती आसान है और क्विकली बन जाती है और इसके जो बॉल्स है रस्मलाई के वह बहुती स्पॉंजी और सॉफ बनते है तो चलिए वीडियो को शुरू करते है क्यों है सबसे फेले मैंने यहाँ पे आधा लीटर गाई का दूद लिया है आप चाहे तो भैस का दूद भी इस्तमाल कर सकते है अब इस दूद में खाने वाला पाउडरियलो कलर डालेंगे अप चाहे तो लिक्विड कलर भी इस्तमाल कर सकते हैं तो आपकी मैश की बहुत जरूरी है इसमें अच्छे से उबाल आना चाहिए तभी आपको जो दूद है वह अच्छे से फटता है तो हम इसे उबलने तक रखेंगे दूद अच्छे से उबल चुका है तो ये स्टेज पे हम इसे फाड लेंगे तो इसके लिए मैंने यहाँ पे विनेगर का इस्तमाल किया है आप चाहिए तो नीम्बू के जूस का भी इस्तमाल कर सकते हैं मैंने यहाँ पे एक टीस्पून विनेगर डाला है और इसे मिक्स किया है हम थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे अब मुझे और थोड़ा विनेगर लगेगा तो मैं और एक टीस्पून डालूँगी तो आपको जिसे जरूरत पड़े वैसे आप इसे एड़ करते जाए तो अब देख सकते हैं कि यह पनीर और दूद अच्छे से फट चुका है तो यह अभी जो स्टेज है वो इंपोर्टन स्टेज है तो यहां पर हमें गैस को बन नहीं करना है यहां पर हम इसे और 10 मिनिट के लिए पका लेंगे ताकि यह पनीर है वो हाड बन जाए तो यह बहुत ह इंपोर्टन स्टेप है इसको स्किप नहीं करना है इसे 10 मिनिट के लिए पका लेना है जब तक यह थोड़ा सा हाड नहीं हो जाए तो 10 मिनिट के बाद हमें गैस को आफ करना है अब हम इसे चान लेंगे तो इसके लिए मैंने यहां पर इस्तमाल किया है चाय छन्ने वाला जिससे हम चाय चानते है वह चन्नी में यहां पर लिया है यह बहुत ही आसान है ज्यादा चीजों की जरूत नहीं पड़ती हमें तो यहां पर हमें नॉर्मली इसको चान लेना है तो मैं यह पानी इस्तमाल नहीं करनी वाली हूँ इसलिए मैंने छोटी कटोरी लिए अगर को यह पानी चाहिए दूद आटा गुंदने के लिए तो आप यह पानी बड़े बरतन में छान कर ले सकते हैं तो छानने के बाद हम जो पनीर है वो छनी में निकाल लेंगे तो यह सारा पनीर छनी में निकाल लेना है अब हम इसे धंडे पानी से धो लेंगे यहाँ पर मैं थोड़ा थोड़ा करके ठंडा पानी डाल रही हूँ ताकि जो vinegar का smell है वो निकल जाए हमें यह stage पर इसे बिल्कुल भी press नहीं करना है इसका पानी बिल्कुल भी press करके निकालना नहीं है इसे सिर्फ जो smell है vinegar का उसे निकालने के लिए इस्तमाल करना है और इसे ऐसे ही रख देना है अगर आप यह stage पर इसे प्रेस करके निकालते हो तो जो पनीर है वो और soft बन जाता है और आपके जो balls बनते हैं रसमलाई के वो तूट सकते है तो यह stage पर इसे बिल्कुल भी प्रेस नहीं करना है सिर्फ पानी निकाल लेना है vinegar का और इसे ऐसे ही 15-20 मिनिट के लिए छोड़ देना है ताकि इसका जो पानी है वो naturally निकल के आ जाए हम इसे ऐसे ही रख देंगे आप यह process करने के लिए छणी और जो cotton का कपड़ा आता है वो बेस्तमाल कर सकते हैं कोई problem नहीं है पर इसमें क्या होता है कि यह जो कपड़ा है इसमें जो पनीर है वो चिपक जाता है तो थोड़ा बहुत पनीर तो उसमें ही रह जाता है तो थोड़ा सा मुझे wastage लगता है तो इसलिए में इस्तमाल नहीं करते हूँ पर अगर आप इससे comfortable हो तो आप यह भी इस्तमाल कर सकते हैं और अगर आपके बस ज्यादा quantity में दूध है पनीर है तो आप बड़ा चन्नी भी इस्तमाल कर सकते हो तो आप देX सकते कि बीस मिनिट के वाई सक पानी निकल चुका है अब हम इसे प्रेश करके निकाल सकते हैं क्योंकि यह पनीर है वो ठंडा हो चुका है और हाड भी हो चुका है तो इससे हम अराम-अराम से जो पानी है वो निकाल लेंगे बिल्कुल इस तरह से अब हम इसे एक बरतन में रखकर निचोड लेंगे ताकि जो और कुछ एक्स्ट्रा बचा हुआ पानी है वो में निकल के आ जाए तो देखे कि हमारा पनीर कितना ड्राइ बन चुका है हमें ये ऐसे ही चाहिए अगर इसमें पानी रह जाता है तो फिर हम जब रस्मलाई की बॉल्स बनाते है तो प्रब्रम होती है तो ये पनीर बहुत ही ड्राइ चाहिए हमें तो इसे हम सारा जो पनीर है उसे निचोड लेंगे ताकि जो पानी है वो निकल के आ जाए अब हमें इसे हाथ की मदद से मसल ना है और इसे सॉफ्ट बना लेना है तो हम इसे इसे प्रेस करते हुए दस से पंदरा मिनिट के लिए अच्छे से मसल लेंगे ताकि ये जो पनीर है वो सॉफ्ट हो जाए और हम इसके रस्मलाई के बॉल्स बना सके अगर आपको ये जो प्रोसेस है वो दिक्कत वाला लग रहा है तो आप इसे फिंगर्स के इस्तमाल से भी सॉफ्ट बना सकते है पर वो थोड़ा सा लेंदी हो जाता है और टाइम भूच जाता उसके अंदर तो जो मसलने वाला प्रोसेस है वो बैटर है पर आप आपके हिसाब से कोई भी प्रोसेस इस्तमाल कर सकते है तो इसे तब तक मसलना है जब तक आपको एक सॉफ्ट जैसे आटा रहता है वैसे गोलाना मिल जाए तो इसे तब तक अच्छे से प्रेस करना है इसमें करीब करी अच्छे से तो हम अब च eks Tag कर रहें देखने के लिए की जिब बॉल बन रहा है उसमें आρχे कह रहा है या नहीं हम तो यह पे सदोय होगा धा कि जल जाता है पर ज्यादा नहीं होगी डेज क्यद्य जल भाल नहीं है तो इसमें थोड़े बहुत आ रहे हैं तो इसको हम वापस पाच मिनिट के लिए मसल लेंगे ताकि यह और थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाए और हमें रस्मलाई का बॉल बनाने में कोई प्रॉब्लम ना आए तो इसे सेम प्रोसेस से पाच मिनिट के लिए और मसल ना है यह प्रोसेस बहुत इंपोर्टन्ट है अगर आपको आपकी रस्मलाई सॉफ्ट चाहिए और उसमें क्रैक्स नहीं चाहिए तो आपको यह करना ज़रूरी है और जो हमने कलर डाला था दूद में दूद फाटते वक्त वो भी कंपल सेरी नहीं है अगर आपको आपकी का रस्मलाई का कलर यलो चाहिए तो आप डाल सकते हैं अदर्वाइस आप स्किप भी कर सकते हैं तो यह सॉफ्ट बन चुका है तो मैं इसे चोड़े चोड़े पार्ट्स में डिवाइड कर लूगी और इसके जो बॉल्स है रस्मलाई के वो बना लोगी तो इसे नॉमली अपने हाथ पे लेना है और दोनों हाथों के बीच में ऐसे गुमाना है ताकि इसका जो बॉल है व को बना रही हूं आपको अगर इसे फ्लैट बनाना है तो ऐसे गोल करते करते आपको इसे प्रेस कर देंगा तो आपका फ्लैट रस्मलाई भी बन जाएगा है हम इस विल्कुल भी कॉन फलॉट वगरा कुछ यूजनी किया है हमने सिफ दूज से रस्मलाई बनाई है हम इस तरह से सारी जो रस्मलाई बॉल्स है उन्हें बना लेंगे तो हमारे रस्मलाई बॉल्स रेडी है अब हमसे पका लेंगे इसके लिए मैंने एक ग्लास पानी लिया है अब हमसे उबाल लेंगे जब यह पानी उबल जाए तब हम रस्मलाई के जो बॉल्स है उसे इसमें डाल देंगे आप देख सकते हैं कि मैंने एक ही बरतन का इस्तमाल किया है वापस इसे उबालने के लिए तो इसे तस से पंदरा मिनिट के लिए अच्छे से उबाल लेंगे आप देख सकते हैं कि पंदरा मिनिट के बाद जो रस्मलाई के बॉल्स है उनका साइज टबल हो चुका है तो यह स्टेश पे हम गैस को बंद कर लेंगे और इन रस्मलाई बॉल्स को एक बरतन में निकाल लेंगे तो मैंने यह पे जिसमें में रस्मलाई स्टोर करने वाली हूँ वही डब्बे का इस्तमाल किया है इससे बरतन भी कम निकलते है और मैंने जो पते लाई उसकिया है उसमें मैंने दूद भी फाड़ा था अब उसी में मैंने रस्मलाई को उबाला भी है और अब मैं उसी में दूद भी बना लूँगी तो मैंने एक ही बरतन का इस्तमाल किया है अगर आपको चाहिए तो अलग-अलग बरतन भी इस्तमाल कर सकते हैं तो इस तरह से हम सारी जो रस्मलाई है के बॉल्स है उनको निकाल लेंगे अब देख सकते हैं कि कितने सॉफ्ट बने हैं यह सिर्फ आदा लिटर में बने हैं तो जो एक्सिस वाटर है इसका वो निकाल लेंगे तो इस तरह से हमारे रस्मलाई के बॉल्स पककर रेडी है यह गरम है तो यह थोड़ा सा चेक करने में प्रॉव्ब्यम जाएगा कि यह पॉण्जी बने या नहीं बने फिर हम इसे बाद में एंड में चेक कर लेंगे कि यह कितने स्पॉण्जी बनने हैं अब हम इसका जो रबडी है वो बना लेंगे इसके लिए मैंने आदा ग्लास दूद लिया है इसको हम गरम कर लेंगे अब इसमें हम 4 टेबल स्पून शकर डालेंगे ज्यादा कर सकते हैं पर यह कॉंटिटी में बन जाता है यहाँ पर मैंने 6 इलाइची की पाउडर लिये हैं अब मैं इसमें ड्राइफोर्स दालूँगी मैंने यहाँ पर पिस्ता बादा मोर सुके गुलाब के पत्ते लिये हैं आप आपके इच्छा के अकॉर्डिंग कोई भी ले सकते हैं यहाँ पर स्किप भी कर सकते हैं अब मैं यहाँ पर वापिस यलो फूड कलर डाल रही हूँ यह पाउडर कलर है आप चाहे तो लिक्विड कलर भी डाल सकते हैं इसे मैं पासे 10 मिनिट के लिए पका लूँगी आप आपके इच्छानों सर इसे गाड़ा कर सकते हैं मुझे यह ज्यादा गाड़ा ने चाहिए उसे में 10 मिन तक पकाया है अब हम जो रस्मलाई के वाल से उस पर इसे डाल लेंगे और हमारी रस्मलाई रडी है अब इसे फ्रिज में स्टोर कर सकते है जोब आप इसे फ्रिज में स्टोर करोगे तो यह दूद थोड़ा सा और गाड़ा बन जाता है Less ज़रूर नहीं कि यह ज्यादा फकाया जाए पर आगर आपको जादा जाटा चाहिए तो आप जाधा गाडा भी कर सकते है आप देख सकते है कि इसका कांशिस्टनसी कैसा है दूद का तो यह इतना भी पतला नहीं अगाड़ा नहीं यह मीडियम है और जैसे रस्मलाइ को स्टोर करते हो तीन से चार घंटे के लिए फ्रिज्जमें तो यह गाड़ा बन जाता है अब मैं इसमें कुछ ड्राइफूट्स जालूंगी और रोस्पेटल जालूंगी इससे जाने के लिए बिल्कुल ऑप्शनल है आप इसे स्किप भी कर सकते हैं तो इस तरह से हमारे आसान स्पॉंजी रस्मलाई रेडी है हम चेक करेंगे कि ये कितने स्पॉंजी बने है तो मैं इससे प्रेस करके दिखूंगी कि ये कितना स्पॉंजी बना है देखिए ये वापस इसका शेप होल्ड कर रहा है ये फ्लैट नहीं रह रहा है ये वापस उसकी शेप में आ रहा है तो ये बहुत ही स्पॉंजी बना है आप आपके घर पे भी च्राय कर सकते हैं तो इस वीडियो के लिए इतना ही आई होब आपको ये वीडियो अच्छो लगाओ हम फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ तब तो के लिए बाबाई ठेक केरन हैपी दिवाली